Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं Tawa Fish Fry की रेसिपी, जो बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची बनती है और खाने में भी बहुत ही मज़ेदार लगती है। आप इसे रोटी या सिंपल दाल चावल के साथ भी खा सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं क्रिस्पी और क्रंची Tawa Fish Fry की रेसिपी। दोस्तों, आपसे मेरी गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। Tawa Fish Fry बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक के जी इस साइज़ की फ़िश ली हुई है। आप इसके लिए छोटी या बड़ी जिस साइज़ की भी फ़िश आपके पास अवेलेबल हो ले सकते हैं। फ़िश को हमने दोनों साइड से इस तरह कट्स लगाए हुए हैं और इसके अंदर जो भी गंदगी थी उसे अच्छे से हमने साफ़ करके फ़िश को अच्छे से धो लिया है। तो चलिए फ़िश पर अप्लाई करने के लिए हम एक मसाला रेडी कर लेते हैं। इसके लिए हम एक बाउल लेंगे। हम इसमें एक टेबल स्पून भर के लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, आधा टीस्पून हल्दी डालेंगे, आधा टीस्पून नमक डालेंगे, एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इसमें एक टेबलस्पून लेमन का जूस ऐड करेंगे। आप इसकी जगह इमली का पल्प या कोकम का जूस भी ऐड कर सकते हैं। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाते हुए हम इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे। इसमें कोई भी लम्स बाकी नहीं रहने चाहिए ताकि जब हम इसे फ़िश पे अप्लाई करें तो ये सॉफ्टली अप्लाई हो जाए। पहले हम मसाले को फ़िश पर इस तरह स्प्रेड कर देंगे। फिर उंगलियों की मदद से हम मसाले को फैलाते हुए फिशेस पर अच्छे से अप्लाई कर लेंगे। फ़िश पर हमने जो कट्स लगाए हैं उसे लगाने का रीज़न यही है कि मसाला जो है वो अंदर तक चला जाए और फ़िश बाहर से ही नहीं अंदर से भी टेस्टी बने। फ़िश पर हमने दोनों साइड से मसाले को अच्छे से अप्लाई कर लिया है। इसी तरह हमने सारे फिशेस को मसाला लगाकर अप्लाई कर लिया है। अब हम इसे 10 मिनट के लिए इसी तरह छोड़ देंगे ताकि ये मसालों में अच्छे से मैरिनेट हो जाए। जब तक ये मैरिनेट होती है चलिए हम इसकी कोटिंग की तैयारी कर लेते हैं। आधी कटोरी सूजी यानी रवा लेंगे, आधी कटोरी चावल का आटा लेंगे, आप चावल के आटे की जगह कॉर्नफ्लावर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें हाफ टी स्पून नमक ऐड करेंगे। ध्यान रहे, हमने जो फ़िश को मसाला अप्लाई किया था उसमें भी हमने नमक ऐड किया है। तमाम चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। फ़िश को मैरिनेशन के लिए रखे हुए 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। अब हम एक एक फ़िश को इसमें डालते हुए इसकी अच्छे से कोटिंग करेंगे। फ़िश को सूजी और चावल के आटे की कोटिंग करके फ्राई करने से फ़िश जो है वो एकदम क्रंची और क्रिस्पी बनेगी। इसी तरह सारे फ़िश को कोट करते हुए अलग से एक प्लेट में निकालते जाएंगे। देखिए, हमने तमाम फिशेस को इस तरह अच्छे से कोट कर लिया है। हमने पैन में दो से तीन टेबलस्पून ऑयल डालकर इसे हाई फ्लेम पे रखा है। ऑयल जो है वो अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे। उसके बाद ही हम फ़िश को फ्राई करने के लिए इसमें डालेंगे। ऐसा करने से फ़िश जो है वो अंदर तक क्रंची और क्रिस्पी बनेगी। पाँच से सात मिनट के लिए इसी तरह इसे लो फ्लेम पे फ्राई करना है, बिल्कुल भी इसे छेड़ना नहीं है। एक साइड से हमने फ़िश को पूरे सात मिनट के लिए फ्राई कर लिया है। चलिए अब हम इसे पलट लेते हैं ताकि इसे दूसरी साइड से भी फ्राई कर लें। दूसरी साइड से भी हमें इसे पाँच से सात मिनट के लिए लो फ्लेम पे ही फ्राई कर लेना है ताकि ये अंदर तक क्रंची और क्रिस्पी बने। दूसरी साइड से भी हमने इसे पूरे सात मिनट के लिए लो फ्लेम पे फ्राई कर लिया है। चलिए अब हम इसे चेक कर लेते हैं। देखिए ये कितनी ज़बरदस्त क्रंची और क्रिस्पी बनी है। अब हम इन्हें निकाल लेंगे और बाकी की बची हुई तमाम फ़िश को भी इसी तरह फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हैं हमारी फ़िश कितनी ज़बरदस्त क्रंची और क्रिस्पी बनी हुई है। आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई करें, मुझे उम्मीद है आपको ज़रूर पसंद आएगी। आप देख सकते हैं ये कितनी ज़बरदस्त क्रंची और क्रिस्पी बनी हुई है। आप इसे रोटी या दाल चावल के साथ भी खा सकते हैं या फिर ऊपर से इस पर नींबू निचोड़ के प्याज के साथ ऐसे ही सिंपल भी इसे आप खा सकते हैं, बड़ी ही ज़बरदस्त लगेगी। दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और दोस्तों और फैमिली में शेयर करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी ही किसी नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।